कोरोना वायरस के चलते पूरे देश में लॉकडाउन है, जिससे गरीब तबके के लोगों को काफी परेशानी झेलनी पड़ रही है। ऐसे हालातों में मदद करने ना तो प्रशासन सामने आता है और ना ही कोई सामाजिक संस्था आगे आती है। गरीब तबके के लोगों को मुसीबत में अपना सहारा खुद ही बनना पड़ता है। ये तस्वीर हमारे समाज की हकीकत है। इसी वाक्य को सच करने वाली तस्वीर कानपुर से सामने आई, जहां एक युवक को अपनी बुजुर्ग मां को ठेले पर बैंक ले जाने के लिए मजबूर होना पड़ा। दरअसल पेंशन पर गुजारा करने वाले बुजुर्गों की और ज्यादा शामत आई हुई है। बुजुर्ग लोगों को अपनी पेंशन के लिए बैंक जाना पड़ता है, लेकिन कोई साधन न होने के चलते बुजुर्ग ठेले पर जाने के लिए मजबूर हैं। कानपुर की सड़कों पर एक युवक अपनी बूढ़ी मां को ठेले पर लाद कर ले जाता दिखाई दिया, लेकिन ये बेटा भी उन बेरोजगार हुए युवाओं में से एक है जो लॉकडाउन के कारण इतनी तंगहाली में पहुंच चुका है कि वो अपने बूढ़े माँ बाप का इलाज कराने के लिए भी पैसों का इंतजाम नहीं करा पा रहा। इसके बाद बीमार बूढ़ी मां ने अपने अकाउंट से वृद्धावस्था पेंशन के सौ रुपए निकाले और खुद अपनी दवाओं का इंतजाम किया।
पैसा की कमी है भैया।
तो मालूम है सर लॉकडाउन है और
दवाइयाँ लानी, दवाई का लिए हैं तो दवाई भी उधर से लेते आएंगे।
क्या नाम आपका?
अमित तिवारी, ये माता जी हैं,
बहन का नाम क्या है? माता जी कहाँ रहती हैं?
इधर बगल में, हिमाचल टाकिज वाली गली में।
तो और कोई रास्ता नहीं मिला कि ठेले ना ले जाए किसी और चीज़ से ले जाओ?
अब कौन बैठा लेगा भैया आज के समय में अपने को? तो ठेला बढ़िया है, गद्दा बिछाया, लेके जा रहे हैं, बढ़िया।
रोका नहीं किसी ने कहाँ ले जा रहे हो?
नहीं, काहे रोके भाई?
इस तस्वीर को दिखाने के पीछे हमारी मंशा लॉकडाउन का विरोध करना नहीं, लेकिन हम जिला प्रशासन, स्वास्थ्य विभाग और तमाम समाज सेवी संगठनों को उन हालातों से रूबरू कराना चाहते हैं जो इन बुजुर्गों को लॉकडाउन के चलते झेलनी पड़ रही हैं। Punjab Kesari के लिए कानपुर से अमरीश त्रिपाठी की रिपोर्ट।